है लो स्टूरेंट सेकें अर्ट अजम्केंगें कुश्चिन नाबर सैवंथ और हिसाइस वन विडाट इस रियन नंबर स्टूरेंट यह फाइंड इस सेंप्लेस्ट फॉर्म यह नंबर किसी एक टेवल में आना चाहिए तो वहली हमकोफार्ण करना कि यह दूना नंबर किसी कितने टाइम्स में आ रहा है ठीक है देखिए एकर नाइन बाइन की तो दोनों एक टेवल में और ची और कितनी बार में आने चीए वह देख लेते हैं देख़े इसमें पहलें क्या कर लेंगे इससे find कर लिजिएगा, ऐसे इससे find क्या था है, यह वह लूगिस्ट डिविजन मेथड हो, तो वो find करते हैं, तो हम क्या करेंगे, वाई वाल अफ, divide करेंगे, इसको पहले हम find करें, यह देखने के लिए, student की, किस table में यह दोनों नमबर आ रहे है, उसके लिए हम क्या करेंग लॉग डिविजन मेथा जोस करेंगे, जो होता है, 69 छोटे नमर में बाहर रहता है, और जो बड़ा नमर हो, वो अंदर रहेगा, ठीक है, अब देखे, 69, किती मरत वाल, 69, 10, किती वाल, 92 आग देख लिए, 69, 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, और यह हो जाएगा, यह कैंसल हो जाएगा, 8 में 60, 2, ठीक है, अब 69, इधर लिखते हैं, यह तो पता आपको इस डिवाइड में कैसे सॉल्फ करते ही, डिवाइड तो पता आपको लॉंग इस डिविजन मेथाद में, तो देखें, यह नमर इधर पूट कर देते हैं, डिव 23 is a 9, 3, 3 is a 9, 3, 2 is a 6, 23, 3 is a 69 आगया, तो 23, 3 is a 69, तो जो लास्ट में होता है, स्टुजन, बाई होता है, मतलब इस 23 की टेवल में, 69 अ 92 आएगा, लेकिन देखना हमें कितनी मरतभा आ रहा है, ठीक है, कितनी टाइमस में आ रहा है, देखें स्टुन, 69, 92 is equal to 69, और 92, डिव नगें स्टुन, 63 को आइगा, तो धीक हुजऑ डाइमस में, 69 कितनी आता है, तो देखें स्टुन, 23 के टेवल में, 69 कितनी माथ्वार उतेओं, तो धीक हां रहा है, तो यहां पर असारा हम पहला है, जो स्टुन, लौगर डीविजन आपतर जिससे फाइं कि किस तेवल में तो नबर आता है तो यह जाएगा किस तेवल में 69 थी समय प्रिके 3 बार में आता है अब 92 किते बार में आता हूं देख लिए 23, 3, 4 is a 12, 4, 2 is a 8, 9, 23, 4 is a 92, तो यह हो जाएगा 4, यह हमारा होगा 1st का आन से 3 by 4, अब 2nd करते हैं तो तो क्या हो जाएगा 6, तो क्या हो जाएगा 2nd, 473, और 6, 4, 5, पहले हम क्या आते हैं, लॉंग इस डीजन में 3rd से फाइंड करें, कि स्टेर्म दोन नमबर आता है, यह हो जाएगा, छोटा नमबर तो वो बाहर रखते हैं, और जो बड़ा नमबर तो वो अंदर रखते हैं, ठीक है, अब देखे, 473, 2 is a 3, 2 is a 6, 7 is a 14, 4 is a 8, 9, तो यह 6, 45 से बढ़ा गया, तो हम क्या लेकिन 473 is a, 473 बन जा, 473, 5 मिस 3 गया 2 14 मिस 7 मिस 2 गता है, 7, और यह हो जाएगा, 5 मिस 4 गया, 1, ठीक है, अब यह हो जाएगा, यहापी यह डिवाइजर, यहापी आकर डिवेडनेंट हो जाएगा, 473, अब देख रहते हैं, 172 क्टेबल में आता है कि नहीं, तो 172, 172 क्टेबल, 2, 2 is a 4, 7 is a 14, 2 is a 2, 3, तो यह ब 24, अब देखते हैं, 172, 3 is a 3, 2 is a 6, 172, 21, 3, 1, 3, 4, 5, तो यह इससे बढ़ा आ गया, तो हम क्या लिखेंगे, 344 लिखेंगे, तो 172, 2 is a 344, अब 13 मिस 4 मानिस में कितना आएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 आ गया, और 6 मिस 4 गया, 2, यह हो जाएगा, 4 मिस 3 गया, 1, अब हम दे यहा लिख लेता है, यहाँ पर दिवाइजर है, यहाँ पर आपके डिविदेन्ट हो जाएगा, आप 172, 192, कितने टाइमस पर देख लेते हैं, यहां लिख देंगे डिविडेंट जगा और 43 हमाने डिवाइज रह जाएगा यहां पर चल जाएगा जो लास्ट वाल डिवाइजर होता है वह हमारा उसी की टेवल में यह दोनों नंबर आना चुछिए तो 43 की टेवल में दोनों नंबर आता है अब किते टांस में आगे वह देख लेते हैं तो यह हो जाएगा 473 645 473 43 को डिवाइट करेंगे 473 से और 645 को डिवाइट करेंगे 43 से अब देखे लिये निकालना कि 43 कि टेवल में 473 किते बार में आता है और 43 कि टेवल में 645 किते बार में आता है यह फाइंड करना है अब यह क्या करेंगे तो हम कर लेते हैं 43 43 3 तो 43 किती वार में 4 73 किती वार में आएगा 24 it यह बहुत 344 बहुत कम है 43 9 327 होता है तो 9 3 27 होता है तो last number 7 आया है लेकि last number 3 है इसमें तो 9 से भी नहीं होगा 10 से भी नहीं होगा 11 से देख हिलते है एक टेवल में लास्ट में 3 आ सकता है 3 वंज़ा 3 4 वंज़ा 4 3 वंज़ा 3 4 5 6 7 और यह 4 तो 43 वंज़ा 4 73 मिल गया में अब देख लेते हैं चुन 645 के टेवल में अब देख लेते हैं चुन कि 43 के टेवल में 645 किते बार में आता ठीक है यह 3 2 6 6 नहीं आएगा 2 से भी नहीं होगा 3 से भी नहीं होगा 4 से भी नहीं होगा 5 से जब यह एलाम टाइमस में आगा तो यह सब जादा होगा तो यह हो जाएगा 4 15 क्योंकि 5 3 15 लास्ट में 5 आता है इसलिए कर लेंगे 43 15 ज़ा 5 3 15 5 4 20 21 अब यह जाएगा 3 1 3 4 5 3 1 4 4 5 6 तो आगया 43 15 ज़ा 645 यह जाएगा 15 ताइमस मार गया आगया यह फाइंड होगे अब हम करते हैं थार्ड वाला तो थार्ड वाला क्या हो जाएगा 1095 1168 पर देख लेते हैं longest division method से देख लेते हैं क्या है यह जाएगा 1095 और 1168 यह जाएगा अगता आगए 1095 95 25 25 यह जाएगा 1095 1095 यह जाए यह जाएगा 1095 यह जाएगा 1316 में से 9 ने मार गया 123456 7 7 और यह जीरो जाएग और यह cancel हो गया ये भी cancel हतलब ये भी cancel 73 हो गया अब 1095 देखिए श्रों 73 नाइन जावी बहुत कमार है इसे तो 73 टेन्स ना लिख देंगे हम कितना जाएगा 730 हो जाएगा यह जाएगा 5 और 9 मिस तरी गया 6 10 में 7 गया अब फिर अभी यहां पर हम नहीं लगए अभी 73 अभी यह 365 73 से बढ़ा है तो अभी इसको और साफ करेंगे इसके बाद हम यह वह दिविजन लगाएंगे देखिए श्रों 73 73 5 5 5 6 735 यह हो जाएगा हमारा 73 5 3 65 यह कैंसे लोगा है तो क्या मिल गया हमें स्ट्रूं 73 टेवल में अब लास्ट व्याजर हम क्या मिला लास्ट व्याजर हमीला सावं पता चालिएग टेवल में यह दो नमर आते होंगे यह हो जाएगा 1095 और 1168 is equal to 1095 divided by 73 और 1168 divided by 73 अब देख लिए अब हम पता करते हैं कि 73 ट्रूं 1095 किती मर्तवा में आता है किती टाइम्स में आता है ठीक है देख लेते हैं पर देख लिए स्ट्रूं 3 मतलब लास्ट नमर क्या है थ्रीकटेवल में ऐसा कौन सा नमबर लगाएंगे कि 55 last में तो 35 जा 15 573 5 जा लेकिशन 3 किती में 5 कहां कहाता है 3 13 36 9 34 12 35 15 तो 5 से होगा नहीं 73 जा होगा नहीं 33 60 33 33 38 34 39 27 33 30 तो 30 तक नहीं है अब इसको आदेख लिए 11 73 11 जा नहीं होगा 73 12 जा भी नहीं होगा 23 26 होता है 73 13 जा भी नहीं होगा 73 14 जा भी नहीं होगा 4 12 जा जाता है 73 15 जा क्योंकि 5 15 होता है 73 5 36 जा लेकिन हम 73 15 जा करेंगे हो सकते हैं देखिए श्रूं 73 5 6 जा 15 75 जा 35 36 जा 3 7 7 7 7 5 6 7 8 5 6 6 7 8 5 6 7 6 7 6 6 7 8 9 6 7 8 9 जा जा एगा और 7 8 9 10 11 यह मिलगे हमें यह मिल गए इस्टोट आवे 73 15 जा क्या कर सकते लास्ट नमर 5 तो ऐसे देख रहें थ्रीक टेवल 5 कहां कहाता है बस 3 5 15 होता है और कहीं नहीं आता है थ्रीक टेवल में जब 3 5 15 होता है तो इस टेवल नहीं होगा अब 5 को अगर एक नमबर आगे आप करते 15 55 में आगा तो 15 में आ गया है अगर 15 में आ तो 25 देख लेंगे 25 में 35 देख लेंगे आप ऐसे आप करते रहेंगे तो देखें श्रीं मिल गया अब हम देख लिए 73 टेर्म 11 एंटेवल एक तो देख लेते हैं अगर 15 3 6 18 तो 7 3 6 आट इतना नहीं होगी 7 3 5 3 6 5 आए था और 7 3 6 आए यह नहीं होगी बहुत यह बढ़ा आई यह तो 3 6 18 तो 3 6 18 होता है उसके बात कहीं 8 नहीं आता है तो जब 6 मिन आते 16 देख लेते हैं 73 16 सा देख लेते हैं अब सब्सक्राइब कर लेते हैं अब हम फूर्थ कर लेते हैं फूर्थ हो जाएगा 368 अपान 496 पहले कर लेंगे डिवाइट कर लेंगे यह हो जाएगा बड़ा नमर अंदर और चोटे नमर बाहर रहेगा तो 368 में 496 कितने मतरा देख लेते हैं कि अब 368 अब 268 में कितने ताइम से देख लेते हैं 282 क्या होता है 256 इससे बड़ा होता है तो 128 तूँ सा 256 गे लेते है 256 गे 1 और 150 गया 1 यह हो जाएगा 1 टू एट अब देख लेता है वनवनगों यह भी क्या हो जैक 1 1 2 1 जा जीकि टू टाइम्स बढ़ा होता है 1 1 2 1 1 2 8 मिस 2 के 6 और 2 मिस 1 के 1 यह कैंसिल 16 अब आपने देख लिए 16 टेल में आता है कि ने 1 1 2 तो अब देख लिए 16 7 ग्या होता है 1 1 2 15 तो क्या हो जाएगा 16 टेल आंब आता है यह जाएगा 16 डिवाइड वाई अब देख लिए 16 टेल में 368 और 493 मटते आप देख ली जाए टेल कि यह सुछा जाएगा टेल हो एक हुट टेल हुट 23 टाइम्स में आता है और जब 6 के टेरों में 8 किती टाइस आता है इस्टेरों 168 666 18 उसके बाद 8 कहीं नहीं आता है उसके बाद अगर 3 में आ रहा है तो हम 13 देहेंगे 13 में नहीं आगे तो हम 23 में देहेंगे 23 में आ गया है अब 16496 में किया रहा है 249 666 16 21, 496 31 घा सुख्या आता है खिलेख चन्हें guide, किशनम 7 आपि आता है ूस्टाम नहीं आता है नहीं देखे ड्रेम पिल सेवं इस सुनुदीघ श्ड़ान कुश्ण। ऑर जा गॉटी ला दीनượng 9, 7 वीच्डेय दाता है कुश्टनओ सम्धन हम 9,Madam, 8,7 ऑन प